नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel atulniya bharat पर। आज हम भगवान शिव से जुड़ी बहुत ही रोचक जानकारी साझा करेंगे। भगवान शिव को सावन के महीने में इतना क्यों पूजा जाता है, सावन के महीने में पूजने का कारण क्या है, इसका महत्व क्या है, आदि विषयों पर विस्तृत चर्चा करेंगे। भगवान शिव को सावन के महीने में पूजने का सामाजिक कारण है, मानसिक कारण है, पौराणिक कारण है और भी कारण है, जिसके कारण भगवान शिव को पूरे सावन महीने में विशेष उपासना की जाती है। भगवान शिव के उपासना का हम सबसे पहले सामाजिक कारण के बारे में बात करेंगे। सावन में जल और बेलपत्र चढ़ाकर हम भगवान को आभार प्रकट करते हैं, क्योंकि हम सबको बचाने के लिए वे विष पी गए थे। दूसरा यह कि जब पूरे एक महीने तक सभी लोग पूजा उपासना में लगे रहते हैं तो कहीं ना कहीं समाज में सकारात्मक अनुभूति होती है, जो कि शरीर एवं मन दोनों के लिए उत्तम है। यह सकारात्मक अनुभूति मनुष्य को भगवान से जोड़े रखता है, भगवान के प्रति विश्वास सुदृढ़ करता है। अब हम भगवान शिव की उपासना का मानसिक कारण जानेंगे। सावन अर्थात बारिश के मौसम में व्यक्ति की मनोदशा ठीक नहीं रहती, या तो व्यक्ति अधिक भावुक दुखी हो जाता है, मन में चंचलता आ जाती है, काम और उत्पात का भाव बढ़ जाता है, मनुष्य का वेग सीमित नहीं रहता। ऐसे में शिव जो कि अनुशासन के देवता हैं, जो चित्त घन आनंद हैं और आनंद भी प्रदान करते हैं, तो पूरे महीने इनकी पूजा करके व्यक्ति इन मानसिक विकारों से दूर रहता है और स्वयं को ईश्वर के बहुत समीप पाता है। शिव जी का उपासना का प्राकृतिक कारण भी है। बारिश होने के कारण मौसम ठंडा होता है, जिससे व्यक्ति पूजा व्रत आदि में मन लगा पाता है। ना अधिक गर्मी होती है, ना अधिक ठंड होती है, ये समान मौसम होता है। बारिश के कारण जलाशय भी भरे होते हैं।
जिससे शिवलिंग पर चढ़ाने के लिए जल की कोई कमी नहीं होती और हमें जल बहुत ही आसानी और सुगमता से मिल जाता है। इसके लिए हमें विशेष कष्ट उठाने की आवश्यकता नहीं होती और शिव जी पर चढ़ाने वाले बेलपत्र और धतूरा आदि भी प्रचुर मात्रा में मिल जाते हैं। बारिश का मौसम होने के कारण पौधे भी अधिक मात्रा में उग जाते हैं। वैसे देखा जाए तो इस समय स्वयं प्रकृति भी वर्षा के माध्यम से शिव जी का अभिषेक करती है और वातावरण को ठंडा रखती है। ये प्रकृति और शिव की समानता का विशेष उदाहरण है, जिससे पता चलता है प्रकृति स्वयं शिव है। शिव जी संपूर्ण ब्रह्मांड के नायक हैं, प्रकृति भी उनके अधीन रहती है। अब हम शिव जी की पौराणिक कारण के बारे में भी बात करेंगे। shiv puran के अनुसार सावन के महीने में ही समुद्र मंथन हुआ था। समुद्र मंथन में देव और दानवों ने रत्नों, अमृत आदि की चाहत से समुद्र का मंथन किया था, परंतु अमृत निकलने के पूर्व ही उस समुद्र मंथन में विष का प्रादुर्भाव हुआ। उस विष की विकरालता को देखते हुए भगवान शिव ने उसे पी लिया और संसार की रक्षा की। तब से शिव के सम्मान में यह पूरा महीना उन्हें समर्पित है। भक्तों को यह चिंता भी होती है कि कहीं इतना उग्र हलाहल पीने से mahadev के शरीर का तापमान बढ़ तो नहीं गया। ये भक्तों का प्रेम ही है कि वो उन्हें जल, बेलपत्र आदि शीतल वस्तुएं अर्पित करना शुरू कर देते हैं और उनका शरीर का तापमान सीमित रखने की एक प्रयास करते हैं। आपको शिव जी की उपासना का ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया कमेंट सेक्शन में जाकर हमें सुझाव दें और हमारा मनोबल बढ़ाएं। और कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करें, जिससे हम और अधिक ऐसे ही वीडियो आपको देते रहें। धन्यवाद।